लालची दूद वाला एक छोटे से गाउं में एक दूद वाला रहता था वो बहुती लालची था वो हर रोज नदी पार करके शहर में अपने ग्राहकों को दूद बेचता था शहर जाते समय वो नदी का पानी अपने दूद में मिला कर अपने ग्राहकों को बेचता था और बहुत सारे पैसे कमाता था देखते ही देखते वो अमीर आदमी बन गया एक दिन अपने बेटे की शादी मनाने के लिए वो सारे ग्राहकों के पास पैसे लेने गया सारे पैसे एकटा हो जाने के बाद उन पैसों से उसने नए कपड़े और गहने खरीदे शहर से लोटते समय उसकी नाव एक पत्थर से टकराई और उल्टी हो गई उसने देखा कि उसकी सारे नए कपड़े और गहने पानी में डूब गए ये देखके बिचारा बहुत ही उदास हुआ और रोने लगा तब अचानक पानी में से एक आवाज आई रोते क्यों हो, जो भी तुमने गवाया है वो तुमने बेमानी से ही तो कमाया था ये सुनकर दूद वाले को अपनी गलती का एसास हुआ इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि लालच बुरी बात है